जय माता दी। आज मैं आपको कुछ संकेत बताऊंगा जिनसे आप ये पता कर सकते हैं कि आप जो पूजा पाठ कर रहे हैं वो पूजा पाठ सफल हो रही है और भगवान तक पहुंच रही है। क्योंकि पूजा पाठ जब कोई व्यक्ति करता है तो उसके मन में सबसे बड़ा प्रश्न ये रहता है कि हमारे द्वारा की गई पूजा भगवान तक पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही, या कोई बुरी शक्ति उस पूजा को ग्रहण कर रही है, या फिर हम व्यर्थ में ही भगवान की पूजा पाठ किए जा रहे हैं। देखिए दोस्तों, वास्तव में होता क्या है कि जब भी हमारी पूजा पाठ भगवान तक नहीं पहुंचती, उसके पीछे दो कारण होते हैं। पहला तो ये होता है कि कोई बुरी शक्ति, कोई नेगेटिव शक्ति जिसका वास हमारे घर में होता है, और जब हम पूजा पाठ करते हैं, देवी देवताओं को भोग प्रसाद देते हैं, तो वो भोग प्रसाद वो नेगेटिव शक्ति ग्रहण करती है, वो बुरी शक्ति ग्रहण करती है और भगवान तक हमारी पूजा को नहीं पहुंचने देती। दूसरा कारण ये होता है कि जब हमारे कुल देवता रुष्ट होते हैं तो भी वो हमारी पूजा पाठ को देवी देवताओं तक नहीं पहुंचने देते, क्योंकि कुल देवता का प्रथम अधिकार होता है घर पे पूजा ग्रहण करने का और पितरों का प्रथम अधिकार होता है घर पर पूजा पाठ ग्रहण करने का। तो अगर पितृ रुष्ट हैं आपके आपके कुल देवता नाराज़ है, रुष्ट हैं, तो भी आपके द्वारा की गई पूजा आपके देवी देवताओं तक, इष्ट देवता तक नहीं पहुंच पाती। लेकिन फिर भी मैं इस वीडियो में आपको कुछ संकेत ऐसे बताऊंगा, अगर ये संकेत आपको दिखाई देते हैं तो आप समझ जाना कि आपकी पूजा पाठ देवी देवताओं तक, आपके इष्ट देवता तक पहुंच रही है। पहला संकेत तो ये है कि जो दीपक आप अपने इष्ट देवता के लिए जलाते हैं अपने मंदिर में, अगर उस दीपक की बत्ती पूरी जल जाती है एकदम आखिर तक, तो आप समझ जाना कि आपकी पूजा भगवान तक पहुंच रही है, आपके देवता तक पहुंच रही है। दूसरा संकेत ये है कि जो आप धूप बत्ती या अगरबत्ती देवी देवताओं के लिए जलाते हैं वो पूरी की पूरी जल जाए आखिर तक, तो ये भी एक संकेत होता है कि आपकी पूजा लग रही है, आपकी पूजा देवी देवताओं तक पहुंच रही है। तीसरा संकेत ये होता है कि जो आपने दीपक अपने इष्ट देवता के लिए जलाया है, उस दीपक में से एक साथ दो लौ का जलना, यानी कि एक लौ तो जलती जलती है, कई लोगों के दीपक में से एक लौ में से दो लौ जलनी शुरू हो जाती है, तो ये भी एक बहुत बड़ा संकेत होता है कि आपके इष्ट देवता आपसे बहुत ज़्यादा प्रसन्न है और आपकी पूजा को स्वीकार कर रहे हैं।
चौथा संकेत मैं आपको बताता हूँ कि जब भी आप पूजा कर रहे हो, कोई पाठ कर रहे हो या अपने मंत्र का जाप कर रहे हो, तो आपके घर में सुहागन स्त्री का आना, ये एक बहुत बड़ा संकेत है कि कोई सुहागन स्त्री आपके घर में आई है और ख़ास करके कोई खाने पीने की वस्तु या कोई गिफ्ट, कोई उपहार या किसी भी तरह की चीज़ वो आपके लिए लेकर के आई है, तो ये एक अच्छा संकेत होता है कि आपकी पूजा आपके इष्ट देव स्वीकार कर रहे हैं और आपकी पूजा फलित हो रही है। इसके अलावा अगले संकेत की अगर हम बात करें तो वो ये है कि जब भी आप पूजा कर रहे हो तो आपके मुख्य द्वार पर, आपके दरवाजे पर किसी संत का आना, किसी साधु का आना, किसी ब्राह्मण का आना या फिर आपने जो देखे होंगे मांगने वाले होते हैं उनका आना, तो ये भी एक अच्छा संकेत होता है कि आपके दरवाजे पर स्वयं भगवान किसी का रूप धारण करके आए हैं या भगवान ने किसी को भेजा है अपने सेवकों को, अपने दूतों को, कि आपको एक ऐसा संकेत पता चले कि जिससे आपकी पूजा पाठ भगवान स्वीकार कर रहे हैं, आपकी पूजा लग रही है। एक तो ये संकेत होता है। इसके अलावा एक और संकेत हमको मिलता है जब हम पूजा पाठ करते हैं, वो ये होता है कि जो धूप बत्ती या जो अगरबत्ती आप भगवान के समक्ष जलाते हैं, जो उसका धुआँ होता है वो भगवान के समीप जाना, यानी कि भगवान तक लगना। अगर वो धुआँ भगवान तक लग रहा है, यानी कि भगवान की तरफ को जा रहा है, जहाँ पर मूर्ति रखी है, जहाँ पर फ़ोटो रखी है, वहाँ पर वो धुआँ जा रहा है, तो ये भी एक संकेत होता है। इससे भी आप समझ जाना कि इष्ट देवता, आपके कुल देवता या आपके भगवान आपसे प्रसन्न है और आपकी पूजा को स्वीकार कर रहे हैं। और अगर मैं संकेतों की बात करूँ तो अगला संकेत यह है कि जब भी आप पूजा कर रहे हो, अपने आसन पर बैठ कर के मंत्र जाप कर रहे हो, तो जाप करते समय आपको घंटी की ध्वनि सुनाई देना। अगर जो हम पूजा पाठ करते टाइम घंटी बजाते हैं, अगर इस तरह की ध्वनि आपको सुनाई दे रही है घंटी की, या फिर आपको शंख की ध्वनि सुनाई दे रही है, तो ये भी एक अच्छा संकेत होता है जिससे आप ये समझ जाना कि आपकी पूजा देवी देवताओं तक पहुंच रही है और वो आपकी पूजा सफल हो रही है। तो एक तो ये संकेत होता है। इसके बाद अगर हम और संकेतों की बात करें, और संकेतों में अगर हम बात करें तो एक संकेत ये होता है कि जब आप पूजा कर रहे हो या पाठ कर रहे हो तो उस वक्त पर आपके दरवाजे पर गाय का आना, और गाय जब आएगी आपके दरवाजे पर तो वो आपके दरवाजे की तरफ मुख करके खड़ी होगी, एकदम सीधी सीधी स्ट्रेट। अगर इस तरह से गाय आपके दरवाजे पर आकर के खड़ी है तो ये भी एक संकेत होता है, इससे भी आपको समझ जाना चाहिए कि आपकी पूजा सफल हो रही है, आपके इष्ट देवता आपकी पूजा को स्वीकार कर रहे हैं और आपसे प्रसन्न है। तो ये कुछ संकेत मैंने आपको बताए हैं, इनसे आप जान सकते हो कि भगवान तक आपकी पूजा पहुंच रही है। बीच में कोई नेगेटिव शक्ति, कोई बुरी शक्ति नहीं है जो आपकी पूजा को खा रही है या फिर आपके दिए भोग को ग्रहण कर रही है, और सीधा-सीधा आपको ये संकेत दिखाई देंगे। क्योंकि जब भी हम पूजा पाठ करते हैं ईश्वर की या भगवान की, तो भगवान हमको अपना, अपनी तरफ से हमको संकेत देते हैं ताकि भगवान के भक्त हम समझ सकें कि हमारी पूजा सफल हो रही है। क्योंकि व्यक्तियों के मन में, लोगों के मन में ये प्रश्न बार-बार आता है कि हम इतने समय से पूजा कर रहे हैं, इतने टाइम से पाठ कर रहे हैं, पता नहीं हमारी पूजा लग रही है या नहीं लग रही है, हम संकट में हैं, हम मुसीबत में हैं, हमारे काम बनेंगे या नहीं बनेंगे। ये प्रश्न लोगों के मन में रहता है। तो इसीलिए भगवान हमको संकेत देना शुरू कर देते हैं कि आप समझ जाइए कि आपकी पूजा मुझ तक पहुंच रही है, स्वीकार हो रही है। और अगर कोई नेगेटिव शक्ति बीच में है, कोई पितृदोष है, कोई कुल देवता का, कोई कुल देवता की है, तो उसमें आपको क्या करना पड़ेगा कि अगर कुल देवता आपके नाराज़ है तो आपको सबसे पहले अपने कुल देवता की पूजा अपने घर में करवानी होगी। किसी भी ब्राह्मण से आप करवा सकते हैं, अपने पितरों की पूजा आप किसी ब्राह्मण से करवा सकते हैं, या फिर आप खुद भी ये पूजा कर सकते हैं। पितरों की पूजा के लिए आप श्राद्ध पक्ष का चुनाव कर सकते हैं, या फिर आप अमावस्या तिथि पर भी पितरों की पूजा कर सकते हैं। और कुल देवता की पूजा आप अपने कुल देवता के मंदिर में जाइए, वहाँ पर आप जा कर के उनकी पूजा करिए, उनको भोग प्रसाद अर्पित करिए और फिर वहाँ से आप उनको प्रणाम करके, उनको नमस्कार करके आइए। अगर आपसे कोई त्रुटि हो गई है, कोई गलती हो गई है, तो उसके लिए आप उनसे क्षमा मांग करके आइए और उनसे प्रार्थना करके आइए, आप हमारे घर में वास करिए, हमारी रक्षा करिए, हमारे द्वारा दी गई पूजा को आप ग्रहण करिए, स्वीकार करिए। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके कुल देवता अगर रुष्ट भी हैं, नाराज़ हैं, तो वो आपसे प्रसन्न हो जाते हैं और फिर उसके बाद में आपकी पूजा आपके इष्ट देवता तक सरलता से पहुंचने लगती है। जय माता रानी की।